कि महेंद्रगढ़ का युवा जाग चुका है और युवाओं के दिमाग में एक ही बात है, हमें वो ऐसा आदमी चाहिए जिसको महेंद्रगढ़ में नींद आती हो, जो गुड़गांव जा कर के सोता है ना, उन लोगों से लोगों का मन मोह भंग हो चुका है। इसलिए
तो आपके ऊपर भी कुछ लोग जो आपकी विपक्षी पार्टियां हैं वो एलिगेशन लगाती रहती हैं, पीछे एक मामला हुआ था, तो उसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
मेरे ऊपर मैं दागदार आप मुझे नहीं कह सकते। मैंने कोई मेरे ऊपर तो एलिगेशन इसलिए लगा था कि मैं तो लोगों की आवाज़ उठाई थी और सरकार ने चोर और लुटेरों के खिलाफ कार्रवाई करने की बजाय मेरे खिलाफ मुकदमे दर्ज करके मुझे जेल में डालने का काम किया।
महेंद्रगढ़ विधानसभा, जहां है कुछ बड़े बड़े चेहरे, जहां से आते हैं haryana के शिक्षा मंत्री, जहां है राव दान सिंह की चौधर, जहां से उभरते हुए चेहरे कुलदीप यादव सरताज, वहीं से आ रहे हैं एक और नेता जो जनता की खातिर गया जेल की सलाखों के पीछे। जेजेपी की तरफ से महेंद्रगढ़ के प्रबल दावेदार अजय सिघड़िया। आज हो गए उनसे कुछ तीखे सवाल अमित अमन के साथ।
नमस्कार, मैं अमित अमन state news haryana में आपका स्वागत करता हूं। आज हमारे साथ जो शख्सियत मौजूद हैं उनका नाम है अजय सिघड़िया जी, जो कि महेंद्रगढ़ विधानसभा से पिछली बार भी इलेक्शन लड़े थे और एक बार पहले भी वो यहाँ से जिला पार्षद रह चुके हैं। तो आइए उनसे उनके राजनीतिक सफर के बारे में बातचीत कर लेते हैं, जो कि अब की बार जेजेपी से यहाँ से इलेक्शन लड़ने की बात कर रहे हैं। आइए उनसे जानते हैं। अजय जी, state news haryana में आपका स्वागत है।
धन्यवाद अमित जी।
सर, आप हमें बताइए कि जेजेपी से आप अब की बार टिकट लेने के दावेदार हैं, तो दावेदारी में तो काफी लोग हैं, तो आप अपने आप को वहां कहां खड़ा हुआ पाते हैं?
सबसे पहले तो मैं कहना चाहूँगा कि हमारी पार्टी में देखो, प्रजातंत्र में हमारी पार्टी, हर पार्टी में प्रजातंत्र में हर व्यक्ति को टिकट मांगने का अधिकार है और मैं कहता हूँ सब तो मांगनी भी चाहिए। और मैं अपनी मेहनत के बल पे, मैं अपने काम के बल पे और क्षेत्र के लोगों की आवाज़ के बल पे मैं टिकट की दावेदारी पेश कर रहा हूँ।
जी, आ, लेकिन क्या है, अगर आपको यहाँ से टिकट जेजेपी से नहीं मिलती है तो क्या आप निर्दलीय भी चुनाव लड़ सकते हैं?
मैं निर्दलीय चुनाव नहीं लड़ूंगा, मैं पार्टी के साथ रहूंगा।
तो आप पार, पार्टी के कर्मठ एक कार्यकर्ता के तौर पे यहाँ से काम करेंगे। लेकिन सर, जब आप इलेक्शन में जाएंगे तो आपके पास मुद्दे क्या होंगे?
ऐसा है कि हमारे पास महेंद्रगढ़ विधानसभा में तो मुद्दे ही मुद्दे हैं, ऐसा कोई मुद्दा ही नहीं है कि जो कि पक्ष और विपक्ष में जो दो बार यहाँ, अ, मंत्री और विधायक रहे तो उन्हें कभी काम ही नहीं किया। सारे मुद्दे हैं, आप चाहे शिक्षा की बात करें, स्वास्थ्य की बात करें, चाहे यातायात की बात करें, हर क्षेत्र में मुद्दे मुद्दे बहुत हैं।
सर, पीछे जो रामविलास जी यहाँ से विधायक भी हैं और फिलहाल जो हरियाणा सरकार है उसमें वो शिक्षा मंत्री भी हैं, उनके बेटे की एक ऑडियो वायरल हुई थी, उसके बारे में आप क्या कहेंगे?
मैं तो ये कहना चाहूँगा, जब ये ऑडियो वायरल हुआ तो सबसे पहले हमने इस बात का विरोध किया और हमने कहा कि इसकी जांच होनी चाहिए और हरियाणा सरकार के मुख्यमंत्री महोदय को हस्तक्षेप करके इसको पद से बर्खास्त करना चाहिए और इसकी निष्पक्ष जांच करनी चाहिए। लेकिन सरकार के दबाव में कोई एजेंसी भी जांच नहीं कर रही। तो हम तो पुनः आज आपने पूछा है तो मैं पुनः हरियाणा सरकार के मुख्यमंत्री से भी कहूँगा और आदरणीय रामविलास जी से भी कहूँगा कि वो नैतिकता के आधार पर उनको अपने पद से इस्तीफा दे देना चाहिए।
सर, आपको क्या लगता है कि जेजेपी की कितनी सीट आ सकती हैं जो विधानसभा चुनाव होगा उसमें?
विधानसभा चुनाव में तो आपको पता है कि हरियाणा प्रदेश का आम नागरिक, हर युवा भाई दुष्यंत सिंह चौटाला को चाहता है कि हरियाणा प्रदेश का मुख्यमंत्री बने। तो सीट तो मैं ये कहूँगा कि आपको ध्यान होगा ना, पिछले जब दिल्ली में विधानसभा का चुनाव था और आम आदमी पार्टी ने सत्तर में से सड़सठ सीट जीती थी, उसी प्रकार से आज हरियाणा प्रदेश में कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी के विकल्प के तौर पे आज हमारी पार्टी जननायक जनता पार्टी आई है और आम हिसार की जनता ने उनको लोकसभा में भेजने का काम किया और सबसे युवा थे, अच्छा सांसद रहा। और आप लोग मेरे से बेहतर जानते हैं कि उनका रिपोर्ट कार्ड पाँच साल का लोकसभा का रिपोर्ट कार्ड कैसा रहा। उसने गरीब की, किसान की, कमेरे की, गेस्ट टीचर की, अर्धसैनिक बल की, हर आदमी की उसने आवाज़ को बुलंद किया और उसने बात मनवाने में कामयाब रहे। तो इसलिए जनता चाहती कि जो ऐसे शख्सियत जिसमें मादा हो काम करने का, लोगों की आवाज़ को बुलंद करने का जिसमें मादा हो, उस आदमी को हरियाणा प्रदेश ने अपने सर आंखों पर बैठाया। तो इसलिए हमारी सरकार बनेगी।
सर, आपने अभी लोकसभा का जिक्र किया, तो मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि आपको क्या लगता है कि लोकसभा में अब की बार किसकी सरकार बनने वाली है?
देखो जी, लोकसभा का तो मैं नहीं कह सकता किसकी सरकार बनेगी, लेकिन मैं हरियाणा प्रदेश में ये कह सकता हूँ कि मेजोरिटी में दस सांसदों में से सात, आठ, नौ, दस तक भी हम पहुंच सकते हैं। हमारे सांसद हमारी पार्टी के जीतेंगे, मैं ये कह सकता हूँ।
जी सर, आपने अपनी पार्टी की जीत की बात कही, लेकिन कल जो आडवाणी जी हैं उनकी टिकट करने कटने का मामला भी सामने आया है, तो इस पे आप क्या कहेंगे?
देखो जी, आडवाणी जी का साथ वैसे ही एज में आकर के ऐसा नहीं करना चाहिए, लेकिन इसके बारे में बेहतर तो भारतीय जनता पार्टी के नेता ही बता पाएंगे।
तो आपको लगता है कि दुष्यंत चौटाला से बेहतर कोई विकल्प haryana के लिए नहीं हो सकता?
ये मैं क्या कहता हूँ, ये तो haryana प्रदेश का आम नागरिक कहता है इस बात को। मैं आपको एक छोटी सी बात दिलाऊंगा, आप और हम इस अहिरवाल क्षेत्र से हैं और आपको भी ध्यान होगा, अहिरवाल क्षेत्र में जब इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी थी तो अहिरवाल क्षेत्र के लोग कम वोट डालते थे। कोई एक आध विधायक अहिरवाल से जाता था, क्योंकि इस पार्टी को कोई क्षेत्र विशेष की पार्टी कहता था, कोई गुंडे तबके की बात भी, हर तरह की अलग अलग चीज़ें वहाँ कहते थे। लेकिन जब से दुष्यंत चौटाला ने haryana के हितों के लिए एक नई पार्टी जननायक जनता पार्टी बनाई है ना, तब उसमें हर आदमी, अहिरवाल का आदमी ये कहता है भाई हम इस लड़के को चीफ मिनिस्टर बनाएंगे। haryana का बुजुर्ग आदमी कहता है कि इसको हम मुख्यमंत्री बनाएंगे। मैं पर्टिकुलर मेरी विधानसभा की बात करूं mohindergarh की, तो हमारी इस विधानसभा में सबसे कम वोट अगर आते हैं तो इंडियन नेशनल लोकदल के आते थे। और आज अगर सबसे ज़्यादा लोगों में उत्साह है तो इस बात का है कि दुष्यंत चौटाला का उम्मीदवार आएगा और हम उसको विधानसभा भेजने का काम करेंगे। तो इसलिए मैं दावे से कह सकता हूँ, अहिरवाल की जनता ये कहती है तो पूरा प्रदेश है। और इस सबसे बड़ी बात, इस व्यक्ति के ऊपर कोई किसी जाति विशेष का या क्षेत्रवाद का आरोप नहीं है। तो इसलिए आम आदमी चाहता है कि हमें ऐसा आदमी चाहिए जिसके ऊपर कोई आरोप ना हो और मेहनती है, युवा है। और मैं कहता हूँ कि हमारे, और आज तो बेरोजगारी सबसे बड़ा मुद्दा haryana प्रदेश का बेरोजगारी है, क्यों मुख्यमंत्री महोदय ने कहा था कि दो लाख नौकरियां देंगे हम हर साल, लेकिन वो देने में कामयाब नहीं रहे। इसलिए और हमारे दुष्यंत चौटाला जी ने पहले दिन घोषणा की थी नौ दिसंबर की रैली में कि haryana प्रदेश में जितने भी औद्योगिक क्षेत्र हैं उनमें पिचहत्तर प्रतिशत haryana प्रदेश के युवाओं को आरक्षण दिया जाएगा। सौ बच्चे अगर नौकरी लगेंगे तो पिचहत्तर बच्चे haryana प्रदेश के होंगे। और सबसे बड़ी समस्या हमारी बेरोजगारी है और वो खत्म हो जाएगी। हमें भरोसा है कि दुष्यंत चौटाला हमारी बेरोजगारी को खत्म करेंगे।
सर, mohindergarh विधानसभा सीट जहां से आप चुनाव लड़ने की बात कर रहे हैं, वहां कुछ बड़े-बड़े चेहरे हैं जैसे राव दान सिंह, रामविलास जी, और अब की बार एक चेहरा और उभर के सामने आ रहा है वहीं से कुलदीप यादव सरताज, शायद आपने भी, आप भी उनको जानते होंगे। तो इन लोगों के बीच आप अपने आप को कहाँ खड़ा हुआ पाते हैं?
ऐसा जी, बड़े चेहरे और छोटे चेहरे तो जनता तय करती है। लोगों ने ये बात मान सकता हूं कि पिछले विधानसभा के चुनाव में रामविलास जी को लोगों ने आशीर्वाद दिया, अपना मत दिया, विधानसभा भेजने का काम किया। पहले उससे पहले तीन बार रावदान सिंह जी को मौका दिया। ये तो बदलाव की क्रांति है और इस बार लोगों ने सबसे बड़ी चीज़ क्या है कि इन दोनों चेहरों से लोग बड़े दुखी हो गए। आप मेरे से नहीं, आप किसी भी गांव में जाएं, आप युवाओं से पता करिए। और सबसे बड़ी अजीब विडंबना यह है, इन चेहरों से इसलिए तंग हैं कि जब ये चुनाव के समय तो अब आपको ध्यान होगा, अब चुनाव है, अब ये छः महीने दान सिंह जी आपको यहीं मिलेंगे, रामविलास जी मिलेंगे और भाई भी यहीं मिलेंगे आपको। वो चुनाव के समय केवल आते हैं और आम आदमी को अगर इनसे मिलना हो तो इनके लिए ढूंढना बड़ा मुश्किल है। और इस बार मैं आपको सबसे बड़ी बात ये कहना चाहूँगा कि महेंद्रगढ़ का युवा जाग चुका है और युवाओं के दिमाग में एक ही बात है, हमें वो ऐसा आदमी चाहिए जिसको महेंद्रगढ़ में नींद आती हो, जो गुड़गांव जा कर के सोता है ना, उन लोगों से लोगों का मन मोह भंग हो चुका है। इसलिए कहीं चिंता की बात नहीं है। और मैं तो खड़ा क्या, मैं तो क्षेत्र के लोगों के बीच में सदा, चाहे कोई भी संघर्ष की बात आई, मैं लोगों के बीच में रहा और लोगों ने मुझे आशीर्वाद दिया, हम लड़ाई लड़ेंगे और लोगों के साथ हैं। अगर हमारा क्षेत्र मजबूत है, साथ साथ खड़ा है, तो फिर हम मजबूती से खड़े हैं, कोई परवाह नहीं इनकी।
सर, पहले आप इनेलो पार्टी में थे, तो जजपा के साथ आने के क्या कारण रहे?
ऐसा है, मैं ये आपकी बात ठीक है, मैं इंडियन नेशनल लोकदल में सक्रिय कार्यकर्ता रहा हूँ, लेकिन मैं जब भी इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी मैंने ज्वाइन की थी ना, तो आदरणीय डॉक्टर अजय सिंह चौटाला जी के नेतृत्व में हमने पार्टी ज्वाइन की थी। और बीच में मैं पार्टी में सक्रिय नहीं रहा, क्योंकि जब डॉक्टर अजय सिंह चौटाला जी की और दुष्यंत चौटाला की जब इंडियन नेशनल लोकदल में उपेक्षा हुई तो हमें महसूस हुआ जहाँ घुटन हो आदमी नहीं रह सकता। और उपेक्षा के बाद और जब इन्होंने फैसला लिया कि हम नई पार्टी बनाएंगे, तो पहला सबसे पहले बगैर बुलाए मैं भाई दुष्यंत सिंह चौटाला, डॉक्टर अजय सिंह चौटाला जी से मिलकर के मैंने कहा कि मैं ईमानदारी से आपके साथ तन मन धन से काम करने के लिए तैयार हूँ। तो मेरी तो प्रेरणा जो डॉक्टर अजय सिंह के साथ जुड़ी हुई है, भाई दुष्यंत के साथ आस्था है, इसलिए हम जेजेपी पार्टी में आ गए।
सर, कहा जाता है कि राजनीति के अंदर अगर छवि दागदार हो तो उसके बाद में लड़ना बहुत मुश्किल होता है, तो आपके ऊपर भी कुछ लोग जो आपकी विपक्षी पार्टियां हैं वो एलिगेशन लगाती रहती हैं, पीछे एक मामला हुआ था, तो उसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
मेरे ऊपर मैं दागदार आप मुझे नहीं कह सकते, मैंने कोई मेरे ऊपर तो एलिगेशन इसलिए लगा था कि मैं तो लोगों की आवाज़ उठाई थी और सरकार ने चोर और लुटेरों के खिलाफ कार्रवाई करने की बजाय मेरे खिलाफ मुकदमे दर्ज करके मुझे जेल में डालने का काम किया। हमने तो जनहित में आवाज़ उठाई थी, इसलिए हमारे ऊपर कोई आरोप नहीं है। वो तो सरकार ने हमारे साथ नाइंसाफी की और झूठे मुकदमे बना करके, सरकार तो सरकार होती है, कुछ भी कर सकती है, लेकिन हमें न्यायालय से उम्मीद है और हमने हाई कोर्ट में हमने अपील दायर की और लगभग एक साल जेल रहने के बाद मुझे जमानत मिली, तो मेरे ऊपर कोई आरोप नहीं है।
हमने तो जनहित में आपको बताऊं मामला क्या था कि 2011 के अंदर बहुत से पशुधन चोरी होता था और उसके खिलाफ हमने लोगों की आवाज़ को बुलंद किया था, हमने विरोध जताया था, क्योंकि यहाँ जब भी सत्ता में जो रहता है, क्योंकि यहाँ दो नेता हैं, भारतीय जनता पार्टी का आदरणीय रामविलास शर्मा और कांग्रेस से रावदान सिंह जी। लेकिन जब ये सत्ता में होते हैं ना दोनों, आपस में ये बुराई नहीं करते, कोई मुद्दे की बात वो उठाते नहीं, दोनों मिले हुए हैं, एक बार आप एक बार मैं। तो जब 2011 में विपक्ष की भूमिका निभानी चाहिए थी रामविलास जी ने, उसने नहीं निभाई, तो हमने विपक्ष की भूमिका निभाई और लोगों की जनहित की आवाज़ उठाई, इसलिए मेरे खिलाफ मुकदमे दर्ज हुए। तो इसमें दागदार नहीं, आप क्षेत्र के लोगों से पूछो, मुझे बड़े सराखों पर बैठाते हैं और हर आदमी के दिल में टीस और पीड़ा भी है इस बात की कि हमारे इस क्षेत्र के भाई और बेटे के साथ गलत हुआ। और आपको ध्यान होगा कि बहुत से मुकदमे, चाहे आप एक प्रदेश के एक क्षेत्र में आप जाओ, वहाँ चाहे रेल उखाड़ने की बात करें, चाहे सड़कें तो तोड़ने की बात करें, चाहे पेड़ काटने की बात करें, लेकिन क्षेत्र के वहाँ विशेष क्षेत्र के लोगों के ऊपर मुकदमे दर्ज नहीं होते। और आपको देखा होगा mohindergarh में हमारे साथ, मैं तो अन्याय कहूँगा कि हमने अपनी अपनी बात को, हम अपने पशुधन को बचाने के लिए हमने आवाज़ उठाई तो हमारे खिलाफ संगीन धाराएं लगा करके मुकदमे दर्ज कर दी।
अजय जी, state news haryana से बात करने के लिए आपका धन्यवाद।
थैंक यू अमित जी, आपका मैं पूरी टीम को मेरी तरफ से धन्यवाद करना चाहूँगा। जय हिंद, जय भारत।
तो ये थे अजय सिघड़िया जी, जिन्होंने बहुत ही बेबाकी से हमारे हर सवाल का जवाब दिया, जो कि अब की बार जजपा से यहाँ महेंद्रगढ़ विधानसभा सीट से टिकट के प्रबल दावेदार हैं। मैं अपने सहयोगी रोहित और राकेश यादव के साथ अमित अमन, state news haryana.